Edu Villa Point चैनल में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज की Worksheet, Worksheet नंबर एटी ट्वेंटी टू। और इस Worksheet में हम लोग class 8 के हिंदी विषय को पढ़ेंगे और चैप्टर का नाम है जहाँ पहिया है। ये इसका तीसरा पार्ट है, इससे पहले भी इसके दो पार्ट हो चुके हैं। और इस चैप्टर में तमिलनाडु के एक जिला पुडुकोट्टई की चर्चा हो रही है, जहां कुछ महिलाओं ने साइकिल चलाना नया-नया सीखा है और जिससे उन्हें काफ़ी फ़ायदे हुए हैं और उनकी ज़िंदगी भी स्वतंत्रता का अनुभव करने लगी। वो पारंपरिक रूढ़िवादियों से बाहर निकलकर साइकिल से अपना काम कर पा रही हैं और स्वावलंबी भी बनी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Worksheet. साइकिल चलाने के बहुत मिश्रित आर्थिक निहितार्थ थे। इससे आय में वृद्धि हुई, मतलब कि साइकिल से बहुत आर्थिक फ़ायदा भी हुआ, लाभ हुआ, इससे आय में वृद्धि हुई। यहाँ की कुछ महिलाएं अगल बगल के गांवों में कृषि संबंधी अथवा अन्य उत्पाद बेच आती हैं। साइकिल की वजह से बसों के इंतज़ार में व्यय होने वाला उनका समय बच जाता है, मतलब वो काफ़ी लंबे समय तक बसों का इंतज़ार करती थी, वो समय अब बच जाता है। खराब परिवहन व्यवस्था वाले स्थानों में के लिए तो यह महत्वपूर्ण है, बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरे, इससे इन्हें इतना समय मिल जाता है कि ये अपने सामान बेचने पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित कर पाती हैं, मतलब कि यह इनके समय की बचत होती है और उस समय का सदुपयोग ये लोग सामान बेचने में करती हैं, जिससे कि इनकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो गई। मतलब साइकिल के कई फायदे दिख रहे हैं। तीसरे, इससे ये और अधिक इलाकों में जा पाती हैं। अंतिम बात यह है कि अगर आप चाहें तो इससे आराम करने का काफ़ी समय मिल सकता है। जिन छोटे उत्पादकों को बसों का इंतज़ार करना पड़ता था, बस स्टॉप तक पहुंचने के लिए भी पिता, भाई, पति या बेटों पर निर्भर रहना पड़ता था, वे अपना सामान बेचने के लिए कुछ गिने चुने गांवों तक ही जा पाती थी, कुछ को पैदल ही चलना पड़ता था। जिनके पास साइकिल नहीं है वे अब भी पैदल ही जाती हैं। फिर उन्हें बच्चों की देखभाल के लिए या पीने का पानी लाने जैसे घरेलू कामों के लिए भी जल्दी ही भागकर घर पहुंचना पड़ता था। अब जिनके पास साइकिल है वे सारा काम बिना किसी दिक्कत के कर लेती हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि अब आप किसी सुनसान रास्ते पर भी देख सकते हैं।
कि कोई युवा सौ साइकिल पर, सॉरी, कोई युवा माँ, ये अक्षर काफ़ी छोटे छोटे हैं इसलिए थोड़ी परेशानी हो रही है। कोई युवा माँ साइकिल पर आगे अपने बच्चे को बिठाए पीछे कैरियर पर सामान लादे चली जा रही है। वह अपने साथ पानी से भरे दो या तीन बर्तन लिए अपने घर या काम पर जाती देखी जा सकती है। अन्य पहलुओं से ज़्यादा आर्थिक पहलू पर बल देना गलत होगा। मतलब कि अन्य पहलुओं में है साइकिल सीखने के, जिससे कि उन्हें फ़ायदा हो रहा है। साइकिल प्रशिक्षण से महिलाओं के अंदर आत्मसम्मान की भावना पैदा हुई है, यह बहुत महत्वपूर्ण है। फातिमा का कहना है, वैसा यह मामला केवल आर्थिक नहीं है। फातिमा ने यह बात इस तरह कही जिससे मुझे लगा कि मैं कितनी मूर्खतापूर्ण ढंग से सोच रहा था। उसने आगे कहा, साइकिल चलाने से मेरी कौन सी कमाई होती है, मैं तो पैसे ही गंवाती हूँ। मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं साइकिल खरीद सकूँ, लेकिन हर शाम मैं किराए पर साइकिल लेती हूँ ताकि मैं आज़ादी और खुशहाली का अनुभव कर सकूँ। पुडुकोट्टई पहुँचने से पहले मैंने इस विनम्र सवारी के बारे में कभी इस तरह सोचा ही नहीं था। मैंने कभी साइकिल को आज़ादी का प्रतीक नहीं समझा था। एक महिला ने बताया, लोगों के लिए यह समझना बड़ा कठिन है कि ग्रामीण महिलाओं के लिए यह कितनी बड़ी चीज़ है। उनके लिए तो यह हवाई जहाज़ उड़ाने जैसी बड़ी उपलब्धि है। लोग इस पर हंस सकते हैं, लेकिन केवल यहाँ की औरतें ही समझ सकती हैं कि उनके लिए यह कितना महत्वपूर्ण है। जो पुरुष इसका विरोध करते हैं वे जाएं और टहलें, क्योंकि जब साइकिल चलाने की बात आती है वे महिलाओं की बराबरी कर ही नहीं सकते। मतलब महिलाएं उनसे ज़्यादा साइकिल चलाती हैं और बहुत ज़्यादा तादाद में चलाती हैं, इसलिए महिलाएं साइकिल चलाने में उनसे आगे हैं। अब यहाँ कुछ नए शब्द हैं, जैसे व्यय। व्यय का मतलब खर्च होता है और निर्भर, निर्भर का मतलब होता है आश्रित, किसी पर आश्रित होना। दिक्कत मतलब परेशानी। पहलू, पक्ष, एक पक्ष, दो पक्ष। आर्थिक, धन कमाने से संबंधित। प्रतीक मतलब चिन्ह। यहाँ कुछ प्रश्न है, साइकिल चलाने में महिलाओं को कौन-कौन से लाभ हुए? और प्रश्न दो है, साइकिल को विनम्र सवारी क्यों कहा गया है, कल्पना कर लिखिए। प्रश्न तीन है, आपके विचार से लेखक ने इस पाठ का नाम जहाँ पहिया है क्यों रखा होगा? और फिर गतिविधि है, और गतिविधि यह है कि जिस प्रकार साइकिल से, जिस प्रकार से साइकिल को सीखने से ग्रामीण महिलाओं को काफ़ी लाभ हुआ, उसी प्रकार से ऐसे किसी अन्य कौशल के बारे में लिखिए जिसको सीखने से ग्रामीण महिलाओं को काफ़ी लाभ हो सकता है एवं कैसे। तो चलिए इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं।
पहला प्रश्न है, साइकिल चलाने से महिलाओं को कौन कौन से लाभ हुए? तो उसका उत्तर है, बसों के इंतजार में व्यय होने वाले समय की बचत हुई, पुरुषों पर निर्भरता कम हो गई, अपने कृषि संबंधी उत्पादों को अगल बगल के गांवों में आसानी से बेच सकती थी। ये सारे लाभ महिलाओं को प्राप्त हुए। और प्रश्न दो है, साइकिल को विनम्र सवारी क्यों कहा गया है? कल्पना कर लिखिए। तो इसका उत्तर है, साइकिल चलाने में सह, सहजता, यहाँ सहजता होगा, सहजता एवं सरलता का अनुभव होता है। इसमें किसी प्रकार की भीषण दुर्घटना की संभावना कम रहती है, इसलिए साइकिल की सवारी को विनम्र सवारी कहा गया है। उसके बाद है प्रश्न तीन, और प्रश्न तीन है, आपके विचार से इस पाठ का नाम जहां पहिया है क्यों रखा होगा? इसका उत्तर है, पहिया गति का प्रतीक होता है और जब महिलाओं ने साइकिल चलाना सीखा तब उनकी ज़िंदगी गतिशील हो गई, उन्हें स्वतंत्रता का अनुभव हुआ। उसके बाद की दुनिया उन्हें अलग लगी, इसलिए लेखक ने इस पाठ का नाम जहां पहिया है लिखा। इसका एक और कारण हो सकता है, इस पाठ में तमिलनाडु के पुडुकोट्टई गांव के साइकिल आंदोलन का वर्णन किया गया है और उसी जगह के बारे में जहां पहिया है नाम दिया गया होगा। फिर प्रश्न चार एक गतिविधि है और ये गतिविधि है कि जिस प्रकार महिलाओं को साइकिल सीखने से काफ़ी लाभ हुए, उसी प्रकार ग्रामीण महिलाएं अगर छोटे मोटे रोजगार सीख जाएं, जैसे अचार बनाना, पापड़ बनाना, छोटे खिलौने बनाना, तब उन्हें काफ़ी लाभ हो सकता है। तो बच्चों, ये थी आपकी आज की Worksheet और इस Worksheet में आप अंत तक हमारे साथ बने रहे, इसके लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट Worksheet में। Thank you.